Hello guys, I am Tamanna, welcome back to my channel guys. आज मैं आप लोगों के साथ में शेयर करने जा रही हूँ वेज चीज़ी चीज़ी बर्गर। बहुत ही ज़्यादा डिलीशियस और आपकी सोच से भी ज़्यादा कहीं आसान। ये समझ लीजिए कि इसमें कुछ भी मेहनत नहीं है, ये इतना इजी है कि बच्चे भी इसे बना लें। तो आइए देख लेते हैं उसे किस टाइप से बनाना है। मैंने कुछ वेजीज़ ली हैं, जिसमें लिया है मैंने रेड वाली कैप्सिकम, शिमला मिर्च ली है, ग्रीन वाली शिमला मिर्च ली है, प्याज लिया है और टमाटर लिया है, सीडलेस हैं, बीज उसके जो होते हैं उन्हें निकाल के, और इन सभी को मैंने कुछ इस टाइप से कट कर लिया है। तो ये बहुत ज़्यादा आपको पतला भी बारीक भी नहीं काटना और बहुत ज़्यादा बड़े बड़े स्लाइस में भी नहीं, बस कुछ इस टाइप से। एक मिक्सिंग बोल में ट्रांसफ़र कर दिया है और इसमें लिया है मैंने होममेड शेज़वान चटनी और इसी के साथ मैं इसमें ले रही हूँ होममेड टोमेटो केचप और अभी मैं ये ले रही हूँ होममेड ग्रीन चिली सॉस। इन सभी की रेसिपी ना मैंने आप लोगों के साथ में शेयर की है, आपने नहीं देखा तो प्लीज़ एक बार चैनल को विज़िट करें। और अभी मैंने ये लिया है ब्लैक सॉल्ट और साथ ही साथ इसमें लेना है वाइट सॉल्ट। तो दोनों तरह के सॉल्ट को ना आप ये माइंड में रखते हुए लें कि ज़्यादा नहीं हो जाए, तो बस टेस्ट के अकॉर्डिंग ले लें। और ये लिया है मैंने चिली फ्लेक्स, तो हाफ़ स्पून के करीब मैंने चिली फ्लेक्स ले लिया है। और इसी के साथ में मैंने हाफ़ स्पून डाल दिया है इसमें ब्लैक पेपर का पाउडर जो होता है ना, काली मिर्च का पाउडर वो। और इसमें ना मैंने वन स्पून फुल लिया है चाट मसाला। और इसी के साथ मैं इसमें ऐड कर रही हूँ ये मिक्स हर्ब्स। और ये लिया है मैंने पिज़्ज़ा ऑर्गेनो। तो ये दोनों चीज़ें आपको वन वन स्पून फुल लेना है अच्छे से। अच्छा, इसकी क्वांटिटी अगर थोड़ा बहुत ऊपर नीचे हो भी जाएगी ना तो कोई बात नहीं, चलता है। चाट मसाला अगर आपको ज़्यादा पसंद है तो थोड़ा आप इसे बढ़ा भी सकते हैं। ये लिया है मैंने क्रीम है, फ्रेश क्रीम, दूध की जो मलाई होती है ना, बस ये वही है। थोड़ा सा मिल्क के साथ इसे मिक्स करना है और मिक्स करके इसे भी इस पर ऐड कर देना है और इन सभी चीज़ों को बहुत अच्छे से मिक्स करना है। इसकी मिक्सिंग जो है ना वो मोस्ट इम्पॉर्टेंट है। तो इन सभी चीज़ों को आपको परफेक्ट मिक्स कर लेना है। जितना अच्छे से मिक्स हो जाएगा उतना ज़्यादा इस सारे स्पाइसेस आपस में मिक्स हो जाएंगे, तो आपको परफेक्ट इसका टेस्ट और फ्लेवर आएगा। और अगर मिक्स इसकी मिक्सिंग परफेक्ट नहीं हुई ना तो जो भी इसमें स्पाइसेस और ऑर्गेनो ऐड किए हैं वो कहीं पे कम कहीं पे ज़्यादा होगा। अभी ये मैंने लिया है, बन लिए हैं, तो आपके वहाँ पर जहाँ पर भी आप रहते हो जो भी ईज़िली बन मिल जाए वो आप ले सकते हैं। अच्छा, अगर बन नहीं भी आपके वहाँ ईज़िली मिल रहे हैं ना तो आप इसकी जगह ब्रेड के साथ भी बना सकते हैं। और ये लिया है मैंने बटर, बटर को ना थोड़ा सा मेल्ट कर लिया है। और आपको क्या करना है कि एक तवा पैन कुछ भी लेके उसे रख दें हीट होने के लिए और उस पर आपको ये बन के स्लाइस को थोड़ा सा गरम कर लेना है, ज़्यादा नहीं, बस थोड़ा। और जो ये हमारा मिक्स बना है ना, बन के रेडी हुआ है, इसको आपको स्प्रेड कर देना है एक स्पून की हेल्प से, कुछ इस टाइप से। तो सारे आपको बन के स्लाइसेस को इसी टाइप से टू पार्ट में डिवाइड कर लेना है और कट कर लेना है। और फिर इस तरह से करके उसके ऊपर आपको इन सभी मिक्स को स्प्रेड कर देना है। अभी ये लिए है मैंने चीज़ स्लाइस लिए हैं, ये लेना है आपको और लेके ओपन करके इसके ऊपर रख देना है। अच्छा, अगर इस टाइप के चीज़ स्लाइस वैसे तो हर जगह इजीली अवेलेबल है, बट किसी भी प्रॉब्लम से आपके पास में प्रेजेंट टाइम में अवेलेबल नहीं है तो नो प्रॉब्लम, आप इसकी जगह पे ना जो मोज़रेला चीज़ होती है क्यूब्स में होती है वो भी ऐड कर सकते हैं। तो बस आपको चीज़ ऐड करना है, जो भी हो। चीज़ आप थोड़ा ज़्यादा करके ही ऐड करें, क्योंकि अभी तो ये ज़्यादा लग रही है, बाद में मेल्ट होने के बाद में ही कम हो जाती है। चीज़ के ऊपर ना मैं ऐड कर रही हूँ थोड़ा सा चाट मसाला, और इसके ऊपर ना आप ऐड कर दें थोड़ा सा oregano, mix herbs, chilli flakes, ये आप अपने अकॉर्डिंग जो भी आपको पसंद हो वो चीज़ें आप इस पर ऐड कर सकते हैं। आप चाहें तो थोड़ा सा ब्लैक सॉल्ट भी इसके ऊपर ऐड कर सकते हैं। ब्लैक सॉल्ट ना टेस्ट इन्हेंसर का काम करता है। तो देखिए ये सभी चीज़ें ना आप अपने अकॉर्डिंग कर दें। और अगेन बताना चाहूँगी, चीज़ ना आप चाहें तो अपने अकॉर्डिंग कम भी कर सकते हैं और ज़्यादा भी। वैसे ना ज़्यादातर लोगों को, बच्चे हों या बड़े हों, सभी को चीज़ी चीज़ी चीज़ें बहुत पसंद आती हैं, चाहे वो सैंडविच हो, बर्गर हो, पिज़्ज़ा हो, कुछ भी हो, बहुत ज़्यादा पसंद आते हैं। तो इसे आप अपने अकॉर्डिंग करें, क्योंकि मेल्ट होने के बाद में ना ये बहुत थोड़ी सी लगने लगती है। तो जितना ज़्यादा चीज़ी फ्लेवर आता है उतना अच्छा लगता है। तो इस टाइप से दूसरा बन लेना है, इसके ऊपर आपको रख देना है, थोड़ा सा प्रेस करना है हैंड की हेल्प से, और इसके ऊपर आपको बटर लगाना है। वैसे टोटली ऑप्शनल है, अगर आप नहीं पसंद करते, नहीं लाइक करते हैं तो आप इस पर चीज़ भी कम डाल सकते हैं और बटर को भी स्किप कर सकते हैं। अच्छा, तो अभी आपको एक तवा ले लेना है। मैंने ना डोसा तवा लिया है, उसे मैंने अच्छे से हीट कर लिया था और इन सभी को इस पर अच्छे से हमें सेट कर देना है। फ्लेम को बिल्कुल लो कर देना है, एकदम ही लो आपको रखना है और लो फ्लेम पे इसे अच्छे से दोनों साइड से आपको कुक कर लेना है। तो जितना अच्छे से आप इसे क्रिस्पी करना चाहें कर सकते हैं, क्योंकि थोड़ा अच्छे से क्रिस्पी होगा ना तो एक क्रंची सा फ्लेवर आएगा। और हाई फ्लेम पे अगर आपने किया ना तो फिर इसका फ्लेवर जो आएगा ना तो वो जला जला से आ जाएगा। ये क्रिस्पी नहीं होंगे बट ये जल जाएंगे। तो देखिए इस तरह प्रेस करने से चीज़ देखिए बहुत परफेक्ट मिक्स हो चुकी है, ये आप देख रहे हैं। और अंदर से इसका लुक देखिए और इसका टेक्सचर देख के आप समझ सकते हैं कि कितना टेस्टी बना होगा। तो इस टाइप से आप बनाएं, जैसे कि बच्चों के स्कूल खुलने वाले हैं ना, तो आप इस टाइप से बना के बच्चों को भी दे सकते हैं, ख़ुद भी इंजॉय कर सकते हैं। तो रेसिपी जैसे लगे फीडबैक दीजिएगा। Okay bye.